नमस्कार, DDNews के इस विशेष समाचार सांकेतिक समाचार बुलेटिन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं लालचंद्र सिंह और मेरे साथ हैं मौजूद हमारी सहयोगी मनीषा शर्मा। सबसे पहले शुरुआत कर लेते हैं हेडलाइंस के साथ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बांग्लादेश की पीएम शेख हसीना के बीच नई दिल्ली में हुई द्विपक्षीय वार्ता। दोनों देशों के बीच digital partnership, green partnership, blue economy समेत कई अहम क्षेत्रों में हुए समझौते। PM Modi ने बांग्लादेश को बताया भारत का सबसे बड़ा डेवलपमेंट पार्टनर। बांग्लादेश के रंगपुर में नया वाणिज्य दूतावास खोलने की घोषणा। शेख हसीना ने भारत के साथ मित्रता को बताया सबसे खास। PM Modi को बांग्लादेश आने का दिया न्योता। शिक्षा मंत्रालय ने परीक्षाओं के पारदर्शी, सुचारू और निष्पक्ष संचालन को सुनिश्चित करने के लिए विशेषज्ञों की एक उच्चस्तरीय समिति का किया गठन। नीट पेपर लीक मामले में पटना पुलिस ने देवघर से छह आरोपियों को किया गिरफ्तार। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण की अध्यक्षता में नई दिल्ली में जीएसटी काउंसिल की तिरपनवीं बैठक, कई अहम मुद्दों पर विचार विमर्श। इससे पहले निर्मला सीतारमण ने सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के वित्त मंत्रियों से की मुलाकात। तमिलनाडु के कल्लाकुरिची जिले में जहरीली शराब पीने से मारे जाने वालों की संख्या बढ़कर हुई तिरपन। पूरे प्रदेश में भाजपा का विरोध प्रदर्शन। पार्टी के प्रवक्ता शहजाद पूनावाला ने डीएमके सरकार को हत्याओं के लिए ठहराया जिम्मेदार। और खेल के मैदान से बड़ी खबर, टी ट्वेंटी विश्व कप में आज भारत और बांग्लादेश के बीच होगी भिड़ंत। जीत के साथ टीम इंडिया की सेमीफाइनल में जगह बनाने पर होगी नजर। तो वहीं एक अन्य मुकाबले में वेस्टइंडीज ने अमेरिका को दी नौ विकेट से करारी शिकस्त। ये थी समय तक की हेडलाइंस। अब देखते हैं खबरों को विस्तार से। सबसे पहले सबसे बड़ी खबर, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बांग्लादेश की अपनी समकक्ष शेख हसीना से नई दिल्ली में मुलाकात की। पीएम ने हैदराबाद हाउस पहुंचने पर प्रधानमंत्री शेख हसीना का गर्मजोशी से स्वागत किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और पीएम शेख हसीना ने अहम द्विपक्षीय मुद्दों पर चर्चा की।
और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और पीएम शेख हसीना ने भारत बांग्लादेश प्रतिनिधिमंडल स्तर वार्ता का नेतृत्व किया। दोनों देशों के बीच महत्वपूर्ण द्विपक्षीय मुद्दों पर चर्चा हुई। उनमें विकास साझेदारी, ऊर्जा, जल संसाधन, व्यापार और रक्षा सहयोग शामिल हैं। और भारत बांग्लादेश प्रतिनिधिमंडल स्तर वार्ता के बाद दोनों देशों के बीच कई सहमति पत्रों और दृष्टि पत्रों का आदान प्रदान हुआ। दोनों देशों के बीच डिजिटल साझेदारी और हरित साझेदारी पर साझा दृष्टि पत्रों का आदान प्रदान किया गया। दोनों देशों ने समुद्री सहयोग और नीली अर्थव्यवस्था संबंधी सहमति पत्र का भी आदान प्रदान किया। स्वास्थ्य और औषधि क्षेत्र में सहमति पत्र नवीनीकरण, आपदा प्रबंधन संबंधी सहमति पत्र नवीनीकरण, मत्स्य पालन क्षेत्र में सहयोग को बढ़ावा देने संबंधी सहमति पत्र नवीनीकरण के साथ ही साथ सैन्य शिक्षा क्षेत्र में सहयोग संबंधी दस्तावेजों का भी आदान प्रदान हुआ। अंतरिक्ष क्षेत्र में सहयोग, रेलवे कनेक्टिविटी और समुद्र विज्ञान में सहयोग के लिए भी दोनों देशों के बीच सहमति पत्रों का आदान प्रदान हुआ। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना ने वार्ता के बाद साझा वक्तव्य भी जारी किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बांग्लादेश को भारत का सबसे बड़ा विकास भागीदारी बताते हुए कहा कि भारत बांग्लादेश के साथ अपने संबंधों को अत्यधिक प्राथमिकता देता है। PM Modi ने कहा कि green partnership, digital partnership, blue economy और अंतरिक्ष जैसे क्षेत्रों में सहयोग पर बनी सहमति का लाभ दोनों देशों के युवाओं को मिलेगा।
54 साझा नदियाँ भारत और बांग्लादेश को जोड़ती हैं। Flood management, early warning, drinking water projects पर हम सहयोग करते आए हैं। हमने 1996 के गंगा रिवर ट्रीटी के रिन्यूअल के लिए टेक्निकल स्तर पर बातचीत शुरू करने का निर्णय लिया है। बांग्लादेश में तीस्ता नदी के संरक्षण एवं प्रबंधन पर बातचीत के लिए शीघ्र ही एक टेक्निकल टीम बांग्लादेश का दौरा करेगी। फ्रेंड्स, रक्षा सहयोग को और मजबूत करने के लिए डिफेंस प्रोडक्शन से लेकर सैन्य बलों के आधुनिकीकरण पर हमारी विस्तार से चर्चा हुई। हमने काउंटर टेररिज्म, कट्टरवाद और बॉर्डर के शांतिपूर्ण प्रबंधन पर अपनी सहभागिता को मजबूत करने का निश्चय किया है।
और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हिंद प्रशांत महासागर पहल में शामिल होने के लिए बांग्लादेश के निर्णय का स्वागत किया। पीएम ने कहा कि बिम्स्टेक सहित अन्य क्षेत्रीय और अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर भी दोनों देश आपसी सहयोग जारी रखेंगे। पीएम ने द्विपक्षीय रिश्तों में हुई प्रगति को सराहा।
अखौड़ा अगरतला के बीच भारत बांग्लादेश का छठा क्रॉस बॉर्डर रेल लिंक शुरू हो गया है। खुलना मोंगला पोर्ट द्वारा भारत के उत्तर पूर्वी राज्यों के लिए कार्गो सुविधा शुरू की गई है। मोंगला पोर्ट को पहली बार रेल से जोड़ा गया है। 1320 मेगावाट मैत्री थर्मल पावर प्लांट के दोनों यूनिट्स ने बिजली उत्पादन शुरू कर दिया है। दोनों देशों के बीच भारतीय रुपये में ट्रेड की शुरुआत हुई है। भारत बांग्लादेश के बीच गंगा नदी पर दुनिया की सबसे लंबी रिवर क्रूज को सफलतापूर्वक पूरा किया गया है। भारत बांग्लादेश के बीच पहली क्रॉस बॉर्डर फ्रेंडशिप पाइपलाइन पूरी की गई है। भारतीय ग्रिड से होते हुए नेपाल से बांग्लादेश तक बिजली निर्यात ऊर्जा क्षेत्र में सब रीजनल सहयोग का पहला उदाहरण बना है। एक ही वर्ष में इतने सारे एरियाज में इतने बड़े इनिशिएटिव्स को जमीन पर उतारना हमारे संबंधों के स्पीड और स्केल को दर्शाता है।
और प्रधानमंत्री शेख हसीना ने भारत के साथ बांग्लादेश के मजबूत होते रिश्तों की सराहना की। उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को बांग्लादेश दौरे के लिए आमंत्रित किया। बांग्लादेश की पीएम ने कहा कि दोनों देशों के शीर्ष नेतृत्व के दौरे से द्विपक्षीय संबंधों की मजबूती दिखाई देती है।
I am now visiting New Delhi for an unprecedented second time in the same month, June 2024.
অভূতপূর্ব দ্বিতীয়বার নয়াদিল্লি সফর করেছি এবং নয় জুন অনুষ্ঠিত মাননীয় প্রধানমন্ত্রী শ্রী নরেন্দ্র মোদী এবং তার নবগঠিত মন্ত্রিসভার শপথ গ্রহণ অনুষ্ঠানে
Earlier, on June 9, I attended with other world leaders the swearing-in ceremony of Prime Minister Modi and his new cabinet.
আমরা যোগদান করি। সেখানে আরও কয়েকজন বিশ্ব নেতা যোগদান করেছিলেন। এটাও একটা বিরাট মানে আমি করি ঘটনা আমাদের উপমহাদেশের জন্য।
These are testaments to our two countries' close engagement.
এবং এই তৃতীয়বার PrimeMinister নরেন্দ্র মোদী যিনি ক্ষমতায় এসেছেন, তাকে আমার আন্তরিক অভিনন্দন জানাই।
My heartfelt congratulations to Honorable PrimeMinister for his historic third time as the PrimeMinister.
আসলে আমাদের দুই দেশের।
और बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना की भारत यात्रा पर विदेश सचिव विनय मोहन क्वात्रा ने कहा कि प्रधानमंत्री मोदी और प्रधानमंत्री शेख हसीना ने हैदराबाद हाउस में व्यापक चर्चा की और दोनों नेताओं ने हमारे द्विपक्षीय और क्षेत्रीय सहयोग को नई दिशा और गति देने तथा उसे मजबूत बनाने पर सहमति जताई।
भारत बांग्लादेश की वार्ताएँ दो शीर्ष नेताओं की आज की वार्ता में जो केंद्र बिंदु थे वो द्विपक्षीय सहयोग से सीमित, द्विपक्षीय सहयोग पर केंद्रित थे। उस सहयोग के व्यापकता को बढ़ाने के लिए किस प्रकार का सहकार्य हो उस पर केंद्रित थे। इस सहयोग सहकार्य में दोनों देशों के जो सामरिक हित हैं, जो सुरक्षा से जुड़े हित हैं, जो हमारी चुनौतियाँ हैं, उन चुनौतियों में जो अवसर निहित हैं उन पर केंद्रित थे। द्विपक्षीय वार्ता के मुख्य मुद्दे द्विपक्षीय सहयोग पे ज़्यादा केंद्रित थे।
और आगे हम देखेंगे आज की कुछ और बड़ी खबरें, लेकिन फिलहाल समय है एक छोटे से ब्रेक का।
एमडीएच का किचन किंग किचन में हो तो हम सब कुछ बना सकते हैं। बैंगन का भरता, आलू गोभी, भिंडी मसाला और भी बहुत कुछ।
बात जब पीढ़ियों के लिए बनने वाले घर की हो तो जिम्मेदारी बड़ी हो जाती है। गैलेंट समझता है ये जिम्मेदारी। अब डबल एम रिब्स के साथ गैलेंट एडवांस टीएमटी रीबार, निर्माण का real hero.
You know it's only a drill, and yet you train like it is the real thing. Because one day, at a second's notice, it will be. One day, you'll come together as an invincible team. And every second you save will be a life saved. The Indian Air Force is looking for an exceptional team. A team that is truly a cut above.
Join the Indian Air Force to be a cut above.
स्वागत है ब्रेक के बाद। आप देख रहे हैं विशेष सांकेतिक समाचारों का विशेष बुलेटिन और अब हम बात करेंगे पेपर लीक के खिलाफ उठाए गए कदमों की। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने एक उच्च स्तरीय समिति का गठन किया है। ये समिति परीक्षाओं में पारदर्शिता सुनिश्चित करने के साथ-साथ परीक्षा के सुचारू और निष्पक्ष संचालन को देखेगी। इस समिति में सात सदस्य शामिल हैं। समिति में इसरो के पूर्व प्रमुख डॉक्टर के राधाकृष्णन, एम्स के पूर्व निदेशक डॉक्टर रणदीप गुलेरिया, हैदराबाद विश्वविद्यालय के VC professor BJ Rao, IIT Madras के professor K Ramamurthy, people strong के सह संस्थापक पंकज बंसल, आईआईटी दिल्ली के dean student affairs professor Aditya Mittal और शिक्षा मंत्रालय के संयुक्त सचिव गोविंद जायसवाल शामिल हैं। आपको बता दें कि दो महीने में इस समिति को अपनी रिपोर्ट देनी होगी। समिति परीक्षा प्रक्रिया के तंत्र में सुधार, डेटा सुरक्षा प्रोटोकॉल में सुधार और एनटीए की संरचना और कार्य प्रणाली पर सिफारिशें करेगी। और शिक्षा मंत्रालय की ओर से गठित विशेषज्ञों की इस उच्च स्तरीय समिति के गठन का केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने स्वागत किया। उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा, पारदर्शी, छेड़छाड़ मुक्त और शून्य त्रुटि वाली परीक्षाएँ एक प्रतिबद्धता है। विशेषज्ञों की उच्च स्तरीय समिति का गठन परीक्षा प्रक्रिया की दक्षता में सुधार, सभी संभावित कदाचारों को समाप्त करने, डेटा सुरक्षा प्रोटोकॉल को मजबूत करने और एनटीए में सुधार और सुधार करने के लिए कई कदमों की श्रृंखला में पहला कदम है। छात्रों के हित और उनका उज्जवल भविष्य हमेशा हमारी सरकार की सर्वोच्च प्राथमिकता रहेगी। और इस बीच नीट पेपर लीक को लेकर देश भर में घमासान मचा हुआ है, तो कुछ आरोपियों के कबूलनामा सामने आए हैं। बिहार में इस पूरे मामले का मास्टरमाइंड संजीव मुखिया को माना जा रहा है। संजीव का बेटा शिव कुमार भी डॉक्टर है। उसने पटना के पीएमसीएच से एमबीबीएस की पढ़ाई की है। हालाँकि शिव कुमार शिक्षक भर्ती परीक्षा पेपर लीक मामले में जेल में बंद है, जबकि शातिर संजीव फरार चल रहा है। ऐसे में पुलिस ने अब संजीव के नालंदा स्थित गाँव में दबिश देना शुरू कर दिया है। हालाँकि संजीव की माता यशोदा देवी और पिता जनक किशोर का दावा है कि उनका परिवार राजनीति में सक्रिय है, इसीलिए उनके परिवार को फंसाया जा रहा है।
संजीव मेरा बेटा है, इसको फंसाया जा रहा है राजनीति के तरफ से।
हाँ, तो नीट मामला में इनकी है संलिप्तता है?
हाँ ना, इनका हाथ नहीं है।
नहीं है। कहाँ है अभी संजीव जी, कहाँ है?
कहाँ जो हम नहीं बता सकते हैं।
अच्छा, तो उनके बेटा भी डॉक्टर हैं अभी?
हाँ, वो तो जेल में है, पकड़ के बंद कर दिया है।
कहाँ है अभी? हाँ, हाँ, अच्छा, तो इनमें इनका हाथ नहीं है?
नहीं है।
तो नहीं है तो फिर वो सामने क्यों नहीं आ रहे हैं?
अब सामने क्यों नहीं आ रहा? पुलिसवा के आगे तो सब कोई डरता है, अब नहीं डरते हैं पुलिसवा से, तो वही हाल है।
हम लोग और स्थानीय नेता भी लोग राजनीति में हैं, अनुभव उनको लग रहा है कि अच्छे मेरे टक्कर देने वाले, डिफीट देने वाले हैं, इसलिए वो लोग फंसाने का काम करते हैं। संजीव जी को ही नहीं, उनके बेटों के फंसाने के उनको जेल भेजवा दिए। हो सकता है कि कुछ दिनों में हम लोगों को भी जेल भेजा दें। हरास करने की सोच उनकी बनी है।
तो नीट पेपर लीक मामले को लेकर पूरे देश में उहापोह है। पेपर लीक मामले में जांच का दायरा अब बिहार से झारखंड तक जा पहुंचा है। नीट पेपर लीक मामले में झारखंड के देवघर से पुलिस ने छह लोगों को गिरफ्तार किया है। आपको बता दें कि देवघर जिले के देवीपुर थाना क्षेत्र के एम्स के सामने ये छापेमारी की गई थी। किराए के मकान से छापेमारी कर छह आरोपियों की गिरफ्तारी के बाद ईओयू की टीम ने उन्हें अपनी कस्टडी में ले लिया। इससे पहले कल देर रात एक बजे सिंटू नाम के आरोपी को झारखंड के देवघर से गिरफ्तार किया गया था। इस मामले में उत्तर प्रदेश के कुशीनगर से भी एक गिरफ्तारी हुई है। आज की एक और बड़ी खबर, केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने आज नई दिल्ली में आगामी केंद्रीय बजट 2024-25 के लिए राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के वित्त मंत्रियों के साथ बजट पूर्व बैठक की अध्यक्षता की। बैठक में केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री पंकज चौधरी भी मौजूद रहे। इस बैठक में पांच राज्यों के मुख्यमंत्री, पांच राज्यों के उप मुख्यमंत्रियों और विभिन्न राज्यों के वित्त मंत्रियों और अधिकारियों ने हिस्सा लिया। जुलाई माह में संसद में रखे जाने वाले पूर्ण बजट से राज्यों को भी बड़ी उम्मीदें हैं। अंतरिम बजट में राज्यों को बुनियादी ढांचे में विस्तार के लिए एक दशमलव तीन लाख करोड़ रुपए दिए जाने का प्रावधान किया गया था। इस राशि में नागरिकों के हितों पर आधारित आर्थिक सुधारों को बढ़ावा देने के लिए राज्यों को पिचहत्तर हजार करोड़ रुपए का लोन बिना ब्याज के दिए जाने का फैसला लिया गया था। सभी राज्यों ने इस प्रावधान की सराहना की और इसमें सुधार के लिए सुझाव भी दिए। वित्त मंत्री ने राज्यों को इस राशि का उपयोग करने के लिए सुधारों को और आगे बढ़ाने का सुझाव दिया। कई राज्यों ने आगामी बजट के लिए अपने राज्यों से संबंधित सुझाव भी दिए हैं। और अब बात जीएसटी काउंसिल की बैठक की। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण की अध्यक्षता में भारत मंडपम में वस्तु और सेवा कर यानी कि जीएसटी परिषद की तिरपनवीं बैठक हुई। इस बैठक में सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के वित्त मंत्रियों ने शिरकत की। बैठक में कई अहम मुद्दों पर विचार विमर्श हुआ। इससे पहले जीएसटी परिषद की बावनवीं बैठक पिछले वर्ष सात अक्टूबर को हुई थी। जीएसटी परिषद समय-समय पर जीएसटी व्यवस्था से संबंधित मामलों पर विचार विमर्श करने के लिए यह बैठक करती है, जिसमें कर की दरें, नीतिगत बदलाव और प्रशासनिक मुद्दे शामिल होते हैं।
जीएसटी परिषद कर ढांचे को आकार देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। साथ ही यह भी सुनिश्चित करती है कि यह देश के आर्थिक लक्ष्यों के अनुरूप हो और व्यवसायों पर कर का बोझ कम करे। अगली खबर, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने आज दिल्ली के इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर एफटीआई टीटीपी का उद्घाटन किया। इसके चलते अब विदेश यात्रा करने वाले यात्रियों के लिए सफर अब और भी ज्यादा आरामदायक होने वाला है। गृह मंत्री ने विदेश यात्रा करने वाले यात्रियों के लिए एक विशेष कार्ड जारी करने की इस योजना की शुरुआत की। इसे the fast track immigration trusted traveller programme यानी कि एफटीआई टीटीपी का नाम दिया गया है। तमिलनाडु के कल्लाकुरिची जिले में जहरीली शराब पीने से मारे जाने वालों का आंकड़ा लगातार बढ़ता जा रहा है। इसमें अब तक तिरपन लोगों की मौत हो गई है। 141 लोग अस्पताल में भर्ती हैं। घटना के बाद से राज्य की स्टालिन सरकार की मुश्किलें काफी बढ़ गई हैं। विपक्षी दल मुख्यमंत्री स्टालिन से इस्तीफे की मांग कर रहे हैं। इसी क्रम में तमिलनाडु के त्रिची में आज भाजपा कार्यकर्ताओं ने जमकर प्रदर्शन किया। दरअसल यह प्रदर्शन अवैध शराब के उत्पादन और बिक्री को रोकने में असमर्थ रही सत्तारूढ़ डीएमके सरकार के खिलाफ किया गया। और तमिलनाडु में जहरीली शराब से मारे जाने वाले लोगों पर भाजपा ने दुख जताया है। इस मामले में भाजपा नेता शहजाद पूनावाला ने डीएमके सरकार पर हमला बोला। उन्होंने कहा, ये राज्य प्रायोजित हत्या है और इसके लिए डीएमके सरकार जिम्मेदार है।
वो तिरपन ऐसे लोग हैं जो अपने परिवार के एकमात्र कमाई का स्रोत थे और अधिकतम लोग, क्योंकि करुणापुरम इलाका जो है कल्लाकुरिची का, वो क्योंकि वो एससी अनुसूचित जाति समुदाय डोमिनेटेड इलाका है, तो ज़्यादातर जो लोग थे वहाँ के वो अनुसूचित जाति से आने वाले लोग थे। और इस पर आज सवाल ये पैदा होता है कि इसको केवल कोई दुर्घटना घटना बोलना ये अन्याय होगा। दरअसल ये राज्य प्रायोजित मृत्यु है, राज्य प्रायोजित हत्याएं हैं, ये स्टेट स्पॉन्सर्ड मर्डर है। और स्टेट स्पॉन्सर्ड मर्डर के पीछे केवल और केवल वहां की डीएमके की सरकार जिम्मेदार है।
और अब बात दिल्ली में मचे पानी के हाहाकार की। देश की राजधानी दिल्ली में गर्मी से तापमान आसमान छू रहा है, तो वहीं दूसरी ओर राजधानी के लोग पानी की दो बूंद के लिए भी तरस रहे हैं। ऐसा ही हाल दिल्ली के नबी करीम इलाके का भी है। यहाँ के निवासियों को पानी को लेकर किन किन समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है, इसी को लेकर देखिए DDNews की संवाददाता डॉक्टर सुयश शर्मा की ये ग्राउंड रिपोर्ट।
देश की राजधानी दिल्ली में जैसे गर्मी का पारा चढ़ रहा है ना, वैसे ही पानी की समस्या लगातार बढ़ रही है। हम दिल्ली के नबी करीम इलाके में हैं और यहाँ पर आप देख रहे हैं लोग बहुत देर से ये जो यहाँ पर नल लगा हुआ है उसके इंतज़ार में हैं, क्योंकि थोड़ा सा पानी उसमें से टपका था और उसके बाद अब ये फिर से बंद हो गया। इतना गंदा पानी,
इससे ज़्यादा गंदा आता, बदबू आती है इसमें। और ना तो पानी आ ही नहीं रहा, पानी तो भरेंगे क्या? चार चार चालीस रुपए की बोतल ला ला के हम पानी पी रहे हैं, तो क्या फ़ायदा हमारा? ऐसी गवर्नमेंट को वोट भी देख के क्या फ़ायदा हो रहा हमें? कुछ फ़ायदा नहीं है।
पानी की समस्या यहाँ पे कब
पानी की समस्या इतनी है जी, पानी जैसे जैसे गर्मी बढ़ती है वैसे तो पानी की समस्या बढ़ती है यहाँ पे। और लोग वहाँ नेता लोग आते हैं, वादे करते हैं, लेकिन वादे पूरे नहीं करते। हम पहले जूझते थे कि बच्चों के स्कूल खुलेंगे, बच्चों के स्कूल में जूझे या बच्चों की फीसों से या काम धंधे से कैसे। आज पानी की समस्या ऐसी है, पानी ले लेके बाहर घूमते बच्चे, पानी बर्तन लेके, बर्तन अभी भी खाली है और पानी आता है गंदा पानी, और बोरिंग का पानी आ रहा था उससे थोड़ी तसल्ली है लोग को यहाँ पे। ये क्या राजनीति खेल लेने तो लोग हमारे साथ।
केजरीवाल जी ने कहा भी था कि आप लोगों को पानी मिलेगा।
बोरिंग का पानी दिया है, नलके का पानी भी खूब आया है, लेकिन अब जो राजनीति ज़्यादा खेली जा रही है, पानी आता तो गंदा आता है।
बिल्कुल सुविधा नहीं है किसी चीज़ की भी, ना पानी की ना किसी चीज़ की।
जो केजरीवाल जी ने सुविधा करी पानी की, और कोई सुविधा नहीं यहाँ पे।
केजरीवाल ने करी थी पानी की, वो भी पानी नहीं आ रहा।
यहाँ पानी की बहुत ज़्यादा समस्या है, पानी नहीं है, हर पब्लिक परेशान है यहाँ पर। बिल्कुल भी पानी नहीं आता, बस थोड़ा थोड़ा बहुत आता है जो बोरिंग का पानी आता है।
देखिए ये जो बच्चे हैं, बच्चे परेशान हैं, बुजुर्ग परेशान हैं और उनका एक ही कहना है कि जब केजरीवाल सरकार आई थी तो उन्होंने कहा था कि वादा भी किया था साथ में कि हमें पानी यहाँ मिलेगा और शुरुआत में यहाँ नलके लगाए भी गए हैं, लेकिन अब वो नल जैसा कि हमने आपको अभी भी दिखाया था कि सूखे हैं, वहाँ पर पानी नहीं आ रहा है। दिल्ली की इस जनता की समस्या का समाधान होता हुआ नहीं दिख रहा है। कैमरा पर्सन राहुल के साथ मैं डॉक्टर सुयश शर्मा, DDNews दिल्ली।
और इस बीच दिल्ली में जल संकट पर हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री और कांग्रेस नेता भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने कहा कि हरियाणा किसी के हिस्से का पानी नहीं रोक रहा है। एसवाईएल नहर को सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुसार खोला जाना चाहिए था।
हरियाणा किसी का पानी नहीं रोक रहा। पानी तो जो है एसवाईएल खुदनी चाहिए थी, सुप्रीम कोर्ट ने फैसला कर दिया था। केंद्र में बीजेपी की सरकार है, हरियाणा में बीजेपी की सरकार है। एसवाईएल खोदना चाहिए, बल्कि हमारा पानी दिलवाओ।
और दिल्ली की वर्तमान जल समस्या पर 21 जून 2024 की स्थिति पर यमुना बोर्ड ने डाटा जारी किया है। आइए आपको बताते हैं कि क्या कहता है यमुना जल बंटवारा समझौता। ऊपरी यमुना बेसिन के पाँच राज्य उत्तर प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश और दिल्ली के बीच 12 मई उन्नीस सौ चौरानवे को समझौता हुआ था। ये यमुना नदी जल संसाधनों के आवंटन से संबंधित था। साल 2001 में गठन के बाद उत्तराखंड छठा बेसिन राज्य बना था। इस समझौते में पानी के बंटवारे से जुड़े कई नियम शामिल हैं, जैसे कि किस राज्य को कितना पानी मिलेगा और कैसे मिलेगा। ये सारे नियम बनाए गए और इसमें शामिल किए गए। दिल्ली तक आने वाले पानी के नुकसान को पूरा करने की पहले ही व्यवस्था की जा चुकी है। इस बात की जानकारी दी सीडब्ल्यूसी के पूर्व अध्यक्ष ए बी पंड्या ने। उन्होंने कहा कि दिल्ली का पानी जब ट्रैवल करता है तो कुछ लॉस भी होता है। हथिनी कुंड बैराज से इस कमी को पूरा करने के लिए मात्रा से ज्यादा पानी दिया जाता है।
जब ये इतना लंबा कैनाल का रास्ता है तो कैनाल के रास्ते के बीच में जब पानी ट्रैवल करता है तो इवेपोरेशन का भी लॉस होता है, सीपेज का भी लॉस होता है। तो इसलिए जो हथनीकुंड से पानी छोड़ा जाता है उसमें से कुछ पानी जो है वो यहाँ दिल्ली को मिलता है। इसी वजह से जब कि ओरिजिनल एग्रीमेंट करीब 330 क्यूसेक्स का था और बाद में उसको जो है वो करीब 900 क्यूसेक्स का बनाया गया सुप्रीम कोर्ट के डायरेक्टिव से, तो उस 900 क्यूसेक को बनाए रखने के लिए हथनीकुंड बराज से 1050 क्यूसेक्स पानी छोड़ा जाता है, जिससे कि ये होता है कि पानी जितना आपका वहाँ पर से जा रहा है उसमें से लॉसेस होते हुए भी दिल्ली को इतने उसके अपने जितने कोटा का पानी है वो दिल्ली को मिल सके।
और अब एक बड़ी खबर उत्तर प्रदेश से, जहाँ राज्य में बिजली व्यवस्था को लेकर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने ऊर्जा विभाग के अधिकारियों के साथ बैठक की। उन्होंने कहा कि बिजली का बिल समय से जमा कराने के लिए लोगों में जागरूकता बढ़ाना जरूरी है। मुख्यमंत्री ने अधिकारियों को निर्देश दिया कि समय पर और बिना त्रुटि के हर उपभोक्ता के घर तक बिजली का बिल पहुंचाएँ। उन्होंने कहा कि वन टाइम सेटलमेंट के बारे में व्यापक जागरूकता अभियान चलाएँ।
बिजली बिल के नाम पर उपभोक्ताओं को किसी भी सूरत में परेशान ना किया जाए। उन्होंने कहा कि इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के बाद अब क्वालिटी मेंटेनेंस का काम पर पूरा जोर देना होगा। उन्होंने स्मार्ट मीटर लगाने पर विशेष जोर दिया और कहा कि जनता को इसके लिए तैयार किया जाए। स्मार्ट मीटर आज की आवश्यकता है। वहीं अधिकारियों ने जानकारी दी कि राज्य में 5255 मेगावाट की 10 यूनिट्स लगाने का कार्य तेज गति से चल रहा है। इसके अलावा 5120 मेगावाट की तीन बड़ी परियोजनाएं ओबरा डी, अनपरा ई और मेजा द्वितीय पर भी काम जारी है। अधिकारियों ने बताया कि प्रधानमंत्री सूर्य घर परियोजना के प्रथम चरण में राज्य में 25 लाख सोलर रूफटॉप लगने हैं। इसके लिए अब तक सोलह लाख सत्तानवे हजार रजिस्ट्रेशन का कार्य पूरा हो चुका है। और इसी के साथ सांकेतिक समाचारों के इस विशेष बुलेटिन में इतना ही। मुझे और हमारी सहयोगी मनीषा शर्मा को दीजिए अनुमति। नमस्कार।